हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Haryana Board class 12th का इंग्लिश का सैंपल पेपर 2023-24 के लिए। इस पेपर का सॉल्यूशन कराऊंगा और साथ में कुछ चीज़ें हैं जो काम की हैं, जहां पे आप मिस्टेक्स करते हो वो चीज़ें भी बताने वाला हूं। शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL class. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, अगर आपको Haryana Board के क्लास 12th के किसी भी सब्जेक्ट के सैंपल पेपर का सॉल्यूशन या एनालिसिस चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से कर लेना। और अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए क्लास 12th के लिए, final Exams के लिए, तो उसके लिए भी मैंने डिस्क्रिप्शन में ही लिंक ऐड कर रखा है, वहां से आप कर सकते हो। और अगर आपको ये जो सैंपल पेपर है इनकी पीडीएफ डाउनलोड करनी है आंसर की के साथ में, या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह चाहिए आपको लिखे हुए हैं सब कुछ, तो वेब या ओल्ड क्वेश्चन पेपर सब कुछ इस वेबसाइट पे मिलेगा, CCL Chapter dot com. Google पर जाकर सर्च कर लेना, इस वेबसाइट पर Haryana Board का सारे टाइप का सॉल्यूशन मिल जाएगा आपको। अब शुरू करते हैं पेपर को, इंग्लिश कोर। इंग्लिश कोर देखो, इंग्लिश का पेपर जो है, इंग्लिश कोर जिसको बोल रहे हैं ना, आपकी जो मेन इंग्लिश है, ठीक है, वही है, ये इंग्लिश कोर लिखा होता है। वैसे ही हिंदी में हिंदी कोर लिखते हैं लोग। अब ये वाला जो पेपर है ये अलग-अलग सेक्शंस में बटा होता है, सारे सेक्शंस समझते हैं हम, सारी चीज़ें देखते हैं। पहला सेक्शन है सेक्शन ए, जो कि रीडिंग स्किल्स का है, जिसके अंदर आपको ये पहरा पढ़ना है। और ये जो है सेक्शन ए 15 नंबर का हमारा, ठीक है। पहला जो है हमको पहरा पढ़ना है और इसके बेसिस पे हमसे क्वेश्चन आंसर करे जाएंगे, जो कि सबसे आसान चीज़ है, फ्री के नंबर होते हैं। Based on the understanding of passage answer the question that follow. Pattern अब की बार थोड़ा सा बदला है, पहले 5 नंबर का आता था, 10 नंबर के क्वेश्चन एमसीक्यूज आपसे इसी पहरे से पूछे जाएंगे, जो कि आपका काफ़ी टाइम बचा देंगे, जो कि मेरे को काफ़ी अच्छी बात लगी। लेकिन सारे एमसीक्यू नहीं आएंगे, 5 एमसीक्यू आएंगे और 5 जो है आपको सिंपल क्वेश्चन करने होंगे, उनमें से उनको अटेम्प्ट करना होगा। 2 पहरे देंगे, इसमें भी ऑप्शन रहेगा, बेसिक सी बात है, और उसके बेसिस पे ऐसे ही उसमें भी 10 क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। देखो मैं पहरों को इसीलिए नहीं करा रहा क्योंकि ये आप में से ज़्यादातर कर लोगे, अगर आपको नहीं करने आते कमेंट्स में बता देना, मैं आपको समझा दूंगा कैसे सोल्व करते हैं पहरे करके, ठीक है। अब जो नेक्स्ट पोर्शन रहेगा हमारे पास में वो है हमारा, वो है ग्रामर का, ठीक है। ग्रामर होगी सिर्फ 10 नंबर की। अगर ग्रामर से जिनको लगता है डर तो कोई बात नहीं है, क्योंकि ग्रामर अब कमज़ोर हो चुकी है ना, ज़्यादा नंबर की मैटर नहीं करती, लेकिन कोई ना, चलो देखते हैं हम ग्रामर वाले पोर्शन को। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, अप्रोप्रिएट मॉडल्स भरने हैं यहाँ पे। When we were young we fill in the blank play in the ground. Past habit हमको बताने, पास्ट हैबिट के हिसाब से, तो मतलब कि ये पुरानी आदत थी, ये बता रहे हमको, मतलब ऐसे मॉडल कुछ भी नहीं भर सकते ना, अंदाज़ा तो लगाना पड़ेगा। तो we were, when we were young we used to लिख सकते हैं, we use to play in this ground, या फिर we would play in this ground, दोनों भर सकते हो आप, यूज्ड टू भी कर सकते हो या फिर वुड भी यूज कर सकते हो। It is sunny, it fill in the blank rain today, slightly possible, संभावना है थोड़ी सी। देखो ये अच्छी बात करिए क्योंकि पहले हम जैसे ग्रामर पढ़ते थे ना, हमें पता नहीं लगता था सेंटेंस में क्या भरना है, क्योंकि वो तो लिखते थे ऐसे पॉसिबल या इस कारण से वो भरना है। अब इन्होंने बता दिया है कि हमको इस लॉजिक के हिसाब से इसका आंसर करना है। तो यहाँ पे क्या आएगा अब, might, it might rain today. अब उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, choose the correct option. Option choose करना है, fill in the blank that I were a king. तो यहाँ पे वुड should could में से भरना जो भी ऑप्शन दे रखे मतलब, तो यहाँ पे आएगा would, would that I were a king. और नेक्स्ट है हमारा वो है चेंज the narration. Narration के लिए आपको देखो रूल्स पता होनी चाहिए, मॉडल्स के लिए भी वैसे रूल्स चाहिए आपको, ऐसा नहीं है बिना रूल्स के आप नहीं कर सकते इन चीज़ों को सोल्व। चलो नरेशन देखते हैं। नरेशन आसान है आपकी, लेकिन हाँ ज़्यादातर मैंने जो ऑब्जर्व करा ना वो क्वेश्चन टाइप के पूछते हैं, वेहर देयर या फिर ऐसे क्वेश्चन, या फिर यूनिवर्सल ट्रूथ टाइप के क्वेश्चन ही आपसे पूछे जाते हैं। ऐसे सिंपल क्वेश्चन नहीं आते जैसे आपसे टीचर्स करा देते हैं आपको, है ना। देखो ये वाला भी क्वेश्चन टाइप का, ये वाला क्वेश्चन टाइप का। क्वेश्चन वालों के जो है इसमें जो है टेंस का खेल है पूरा, अगर आपको आते हैं तो आप कर लोगे, नहीं तो अभी मैंने आंसर करा भी दिए तो फ़ायदा कुछ होने नहीं वाला। जैसे Preeti asked Sumit how are you, तो इसका ऑप्शन हमको भरना है। तो प्रीति आस्क्ड सुमित, ठीक है, प्रीति आस्क्ड सुमित हाँ, हाउ की बजाय क्या आ जाएगा, how he was. तो ऐसे करके हमको भरना है। आप देखते हैं किधर है वो how he was, ये रहा। तो इस तरीके से हमको भरना है, इस तरीके से हमारे आंसर मिल जाएंगे। आर्टिकल्स हैं जो कि दो नंबर के आएंगे, तीन देते हैं। हर एक चीज़ में आपको ऐसे दो दो ही करने हैं, तीन देंगे वो आपको, ठीक है, एक ऑप्शन एडिशनल देंगे वो, तो जो उनसे आपको आसान लगे वो दो कर लेना। The scientist saw an object flying in fill in the blank sky. Fill in the blank में क्या आएगा, अ, वो आएगा the scientist saw an object flying in the sky, है ना। He is my best friend, तो ही इज बस सिंपल है, कुछ नहीं आएगा। He is my best friend. I gave him hundred rupee note, तो क्या आएगा, अ हंड्रेड रुपी। वैसे ही बता दिया यार मैंने तो फलो फलो में। देखो आर्टिकल आसान होते हैं क्योंकि आर्टिकल में जब पढ़ोगे ना, अगर कुछ मिसिंग सा लगता है तो उसके हिसाब से भी अंदाज़ा लगा के सही सही सा कर सकते हैं काम। नेक्स्ट आएगा वो है वॉइस आएगी आपके पास में, चेंज the voice, तीन क्वेश्चन दिए जाएंगे सेम उसी लॉजिक पे। आपको रूल्स अगर पता है ग्रामर में तभी कर सकते हो, नहीं तो दिक्कत है इनमें, ठीक है। वर्ब भी आस, वर्ब आसान होती है। वर्ब में देखते हैं, I had no have not seen him since he fill in the blank the village, तो वो जो है उसके लिए यहाँ पे टू लीव के हिसाब से हमको भरना है। तो टू लीव में क्या आ जाएगा, लेफ्ट, लेफ्ट यानी कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस है हमारा, ठीक है। The moon fill in the blank round the earth, revolve में भरना है, तो टू रिवॉल्व में क्या आएगा, रिवॉल्व्स यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस आएगा। ज़्यादातर ये इधर का ही देते हैं, या तो पास्ट इंडेफिनिट देंगे, पास्ट इंडेफिनिट पास्ट सिंपल भी कहते हैं जिसको, या फिर प्रेजेंट इंडेफिनिट देते हैं। एस ई I S वाला झमेला इधर ही होता है और इस वजह से ये इसी को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। Rome fill in the blank not build in a day, Rome मतलब हम प्राचीन बात करें ना, Rome was not build in a day, एक दिन में नहीं बना था वो, है ना। तो ऐसे जो हमको वर्ब करनी है इसकी जो है ना आपको पूरे पेपर की आंसर की मिल जाएगी वेबसाइट पे, क्योंकि आपको लगेगा कि सर बीच बीच में क्वेश्चन छुटवा रहे हो, मैं इसीलिए छुटवा रहा हूँ ये बीच वाले क्वेश्चन ताकि आप प्रैक्टिस कर सको इन चीज़ों की। रूल्स के बेसिस पे हैं, बिना रूल्स के कुछ पल्ले आपका पढ़ना नहीं है इन चीज़ों का। आंसर की देखोगे, अगर आपको आंसर चाहिए तो डायरेक्ट आंसर की देख लेना डाउनलोड करके, वो आसान है, ठीक है।
अब ये जो है ना, यहाँ पे हमको राइटिंग स्किल आ गई है। राइटिंग स्किल में पाँच नंबर का पोर्शन है। देखो इसमें क्या करना है, तीन ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से कोई सा एक करना है। पहला क्या है, वो है हमारे पास में कल्चरल क्लब में है हम ये ऑर्गेनाइजा टॉपिक टॉपिक ये दे रखा है, नोटिस बनाना है हमको, ठीक है। नोटिस के लिए नोटिस बनाना आना चाहिए, उसके लिए भी कंडीशंस होती है, क्या क्या चीज़ें हैं। अब आपको नहीं बताते कई बार टीचर्स वगैरह कि किस हिसाब से इन चीज़ों के नंबर बनते हैं, क्योंकि हम नोटिस तो बना के आ जाते हैं लेकिन नंबर पूरे नहीं मिलते हमको, गड़बड़ कहाँ करते हैं। देखो आपने जो नोटिस होता है, नोटिस आपने सुना होगा डिब्बे में बनाते हैं ना, तो देखो एक डिब्बा बनाना है, उसके बाद में हेडिंग लिखनी है। पहले तो नोटिस भी तो लिखते हैं, नोटिस बड़े अक्षरों में, नोटिस ऐसे सारे बड़े होते हैं, बीच में लिखते हैं वो, हेडिंग भी बीच में लिखते हैं, डेट ऑफ इश्यू जो है मतलब किस दिन ये नोटिस लगा है वो इस साइड में लिखते हैं, लेफ्ट साइड में। उसके बाद में सिग्नेचर होता है नीचे की साइड में कि किसने क्या है नाम पता होता है, मतलब नाम लिखते हैं, साइन मार देते हैं। तो वो चीज़ें, ये जो पोर्शन होता है ये ड्राफ्ट होता है, इसको बेसिकली ड्राफ्ट बोलते हैं, फॉर्मेट बोलते हैं। ये एक नंबर का होता है, यानी कि ये चीज़ें लिखोगे, ये ऊपर की थोड़ी सी बकवास और नीचे का एक नंबर का ये रहता है। उसके बाद में जो है अगर आपने यहाँ पे देखो ऐसा है, अगर आपने इनमें से कोई सी दो चीज़ें मिस कर दी, डिब्बा बनाना भूल गए, डेट लिखनी भूल गए, या डेट उस साइड में लिख दी राइट साइड में, तो आपको एक नंबर मिलेगा ही नहीं, जीरो मिलेंगे। फिर कहीं तुम सोचो कि मैं सर नोटिस तो लिख के आया था फिर कट गए मेरे तो नंबर मिले ही नहीं, तो इस चीज़ का एक नंबर है फॉर्मेट का। उसके बाद में जो आप लिखोगे कंटेंट उसके तीन नंबर होते हैं। बोलोगे एक नंबर कहाँ गया सर? एक नंबर होता है आपकी मिस्टेक्स का, यानी कि आपने जो बीच में जो पहरा बनाया है ना उसमें कितनी मिस्टेक्स है। मिस्टेक्स में अलग अलग टाइप की मिस्टेक होती है, स्पेलिंग मिस्टेक होती है, ग्रामर मिस्टेक, या फिर जो है आपने वर्ब के हिसाब से, टेंस के हिसाब से सही नहीं बना रखा। तो ये दो मिस्टेक जो है हम कॉमनली करते हैं, स्पेलिंग वाली और ग्रामेटिकल मिस्टेक। तो ये दो चीज़ें थोड़ी ध्यान रखनी है आपको, तो उसका जो है एक नंबर है अगर वो सही होगा तो ठीक है। और जो पहरा बनाया है उसके आपको तीन नंबर मिलेंगे, अगर आप टेढ़ा मेढ़ा करके लिख के आए हो तो वो तीन नंबर फिर मिलते हैं, ठीक है, समझ गए। अब अब ये जो टेढ़ा मेढ़ा करके लिखोगे, जो भी लिखोगे उसमें क्या क्या चीज़ें हैं जो आपको बतानी होती हैं एक नोटिस के अंदर, वो बताता हूँ। उसमें आपको जो है पहले बताना है कि किस तारीख को, क्योंकि नोटिस है आने वाले टाइम के लिए जो भी होगा कि हाँ इस दिन ये करेंगे, तो उसमें आपको डेट, टाइम और कौन से प्लेस लोकेशन पे क्या होने वाला है वो सारी चीज़ें बतानी है। अगर स्टूडेंट या किसी को बुलाना है तो इनवाइट करना है तो इनवाइटिंग द स्टूडेंट करना है आपको। और फिर उसकी लास्ट डेट अप्लाई करने के अगर कोई फॉर्म वगैरह भरवा रहे हो उसकी लास्ट डेट वगैरह भी आपको बतानी है साथ में, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हैं। और line with reference to under sign, यानी कि एक ऐसे बोलते हैं ज़्यादातर नोटिस में कि आप अपने सिग्नेचर वगैरह करके मंगाते हैं टीचर्स, तो वो चीज़ें वगैरह होती है ना, वो सारी चीज़ें आपको कंसिडर करनी है, तब आपको नोटिस में पाँच नंबर दिए जाएंगे, समझ गए। अब दूसरा हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक देखते हैं, देखो मैं बना के नहीं दिखा रहा यहाँ पे, आप जो है उसको आंसर की से देख लेना, वहाँ से आपको इजीली आपको समझ आ जाएगा कैसे जो है आपका एक नोटिस, अच्छा सा नोटिस बनता है, ठीक है। वैसा सही बना के आना आपको पेपर में सेम मेथड पे। उसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा वो है एडवर्टाइजमेंट। इस वाले में जो हमको एडवर्टाइजमेंट बनानी है कार बेचने के रिगार्डिंग, ठीक है, ड्राफ्ट एंड एडवर्टाइजमेंट।
और 50 वर्ड की बनानी है। 50 वर्ड में भी सेम मेथड रहेगा जैसा हमने पिछले इसमें क्वेश्चन में देखा है, एक नंबर का फॉर्मेट, उसके बाद में तीन नंबर का बीच की बकवास और लास्ट में जो है एक्यूरेसी के एक नंबर होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये रहेगा। इसमें हमको क्या लिखना है, जैसे कार फॉर सेल, कार बेचनी है, कार फॉर सेल लिख दो और फिर बीच में बकवास लिख दो, इतनी स्पीड इतनी माइलेज वगैरह वगैरह। लास्ट में मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी वगैरह दे दो अपनी। ये है हमारा स्टॉप वेस्ट, ये मस्ट स्टॉप वेस्टेज। वेस्टेज के ऊपर जो हमको एक पोस्टर बनाना है रेन वाटर हार्वेस्टिंग के रिगार्डिंग, ठीक है, तो वो पोस्टर हमको बना के दिखाना है। पोस्टर बनाने में देखो बहुत सारे स्टूडेंट सोचते हैं कि सर हमको ड्राइंग नहीं आती, हमारे पोस्टर गलत हो जाएंगे। हाँ देखो पोस्टर के लिए ड्राइंग थोड़ी सी चाहिए, ज़्यादा नहीं चाहिए होती, ठीक है। आप पॉइंट बना के भी पोस्टर बना सकते हो, वो आपके ऊपर है। आप आंसर की चेक करना, वहाँ पे आपको अच्छा पोस्टर मिलेगा वाटर के बारे में, रेन वाटर हार्वेस्टिंग के रिगार्डिंग, तो उसको देख लेना, उससे आप आइडिया लगा सकते हो बिना फोटो के कैसे जो है आप पोस्टर बना सकते हो। नेक्स्ट जो टॉपिक है हमारा, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है हमारा लेटर्स के रिगार्डिंग। पाँच नंबर का लेटर आएगा। अब इस लेटर के अंदर भी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। इसके अंदर एड्रेस होते हैं। शुरुआत में देखो लेटर आपने बहुत सारे लिखे होंगे, पिछले कई क्लासेस से लिखते ही आ रहे हो। ऊपर जो लेटर में एड्रेस लिखते हैं, डेट लिखते हैं और उसके बाद सेंडर रिसीवर एड्रेस जो होते हैं, सब्जेक्ट वगैरह, उस चीज़ के होते हैं आपके। और लास्ट में भी लिखते हैं यूअर्स ट्रूली अजय वगैरह, वो एक नंबर का होता है ज़्यादातर, ठीक है। ज़्यादातर मोस्ट ऑफ द टाइम वो एक नंबर का ही कंसिडर किया जाता है, वो फॉर्मेट वगैरह बोलते हैं जिसको हम बेसिकली। उसके बाद में जो हम बीच में लिखते हैं वो सारी चीज़ें, उसके नंबर होते हैं मेन आपके, ठीक है। और एक्यूरेसी का एक नंबर रहता है। एक्यूरेसी पे जरूर ध्यान रखना, एक्यूरेसी का एक नंबर कटेगा अगर आपकी स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं तो, ग्रामर में हो या उसमें हो। और वो देखो ऐसा नहीं होता कि तुम सोचो सर कितनी मिस्टेक चलेंगी, अगर दो से ज़्यादा मिस्टेक है आपके पूरे पैसेज के अंदर तो उसमें आधा नंबर काट लिया जाता है दो मिस्टेक के बेसिस पर। अगर चार मिस्टेक है तो एक नंबर कट गया, मतलब फ़ायदा ही नहीं है फिर तो मिस्टेक चेक करने का ना, अगर स्पेलिंग में इतनी गड़बड़े करते हो तो आप। चलो यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे हमको दे रखा है यू सान द एडवर्टाइजमेंट. एडवर्टाइजमेंट हमने देखी, ये एडवर्टाइजमेंट है, ये अखबार में छप के आई होगी या कहीं भी जो भी है, और आपको इसके बिहाफ पे अपना बायोडाटा लेते हुए अप्लाइंग कर, अप्लाई करना है, यानी कि एक लेटर ही लिखना है, एक्चुअल में डायरेक्टर को लिखना है ये लेटर, ठीक है। ये कंपनी है, इसके बारे में इन्होंने आपने खबर देखी और इसके रिगार्डिंग आपको लेटर लिखना है। तो इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। लेटर मुश्किल नहीं होते, लेटर बहुत आसान होते हैं, आप इजीली इन लेटर्स वगैरह को तो कर सकते हो, ठीक है। ज़्यादातर आपका जो पोर्शन है ना वो ग्रामर से होता है, बुक वगैरह से चालीस नंबर का आता है, चालीस नंबर ग्रामर से। जिनको पास होने की दिक्कत होती है ग्रामर ग्रामर भी करोगे पास हो जाओगे आराम से, कोई बड़ी दिक्कत नहीं होती। उसके बाद में यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक रिपोर्ट लिखनी है एक सौ बीस से एक सौ पचास वर्ड में। रिपोर्ट में भी सेम हाल है, वही अपना तीन नंबर का फॉर्मेट होता है, एक नंबर, सॉरी, एक नंबर का फॉर्मेट, तीन नंबर की बकवास, एक नंबर की एक्यूरेसी होती है। और यहाँ पे आर्टिकल लिखना है इसके बारे में। आर्टिकल को मैं तो रिकमेंड करूँगा आर्टिकल को मत लिखना, रिपोर्ट आसान होती है, रिपोर्ट में नंबर ज़्यादा आप ले सकते हो। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा सेक्शन डी, जिसके अंदर हमको जो है attempt any two और attempt any one of the two extracts A and B given below. इनमें से कोई सा एक पहरा का हमको सोल्व करना है, जिसमें बेसिकली हमको पहरा दिया होता है बुक का और उसके जो है हमको आंसर्स करने हैं। एमसीक्यू में दे रखे हैं ये, जो कि बेटर चीज़ है, एमसीक्यूज में आसानी से कर सकते हो। इसके लिए आपको दो चीज़ें ज़रूर ध्यान रखनी है, जो पोएम्स हैं आपकी या फिर जो चैप्टर्स हैं उनके राइटर्स के नाम साथ में ज़रूर पढ़ लेना। जैसे पोइट के बारे में यहाँ पे पूछा जा रहा है, राइटर के बारे में, ये चीज़ें ये लोग ज़रूर पूछते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखना, इनको ज़रूर याद करके जाना है आपको, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। ये देखो, ये आप तो पहरा पढ़ के ही सोल्व करोगे, ऐसा नहीं है कि अपनी मर्जी से कर सकते हो। हाँ, अगर आपने कविताएं अच्छे से पढ़ रखी है तो आप अपनी मर्जी से यहाँ से कर सकते हो, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती, बट पहरे से सोल्व करोगे तो और भी ज़्यादा ईजी पड़ेगा आपको। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे जो है हमारे पास आएंगे ये भी पैसेज ही दे रखा ऑप्शन में, ऑप्शन में आएंगे पैसेज, ठीक है। उसके बाद आठ नंबर के आएंगे क्वेश्चंस। क्वेश्चन में दो नंबर के चार क्वेश्चन रहेंगे और टोटल हमको पांच क्वेश्चन दिए जाएंगे। एक क्वेश्चन ऑप्शन में रहेगा, लास्ट में चैप्टर का नाम जरूर बताएंगे, या क्वेश्चन ही ऐसा होगा जिससे आपको चैप्टर का नाम इजीली पता लग जाए, तो कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस नहीं आएंगे यहाँ पे इंग्लिश में आपके, ठीक है। अब इनके जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो बना दूंगा, आंसर्स देखने हैं इनके क्वेश्चंस के, तो आप आंसर की डाउनलोड कर लेना, बेटर चीज़ है, ठीक है ना। अब यहाँ पे बताने का कोई सेंस नहीं है ना, वो चीज़ आप रटने वाले हो, ऑब्वियस सी बात है। उसके बाद यहाँ पे दो क्वेश्चंस करने हैं, Kamala Das, my mother at sixty six, thing of beauty, road side है, इसमें जो पोइट्री है ये पोइट्री सेक्शन छः नंबर का, ठीक है। दूसरी बुक आपकी, उसमें से भी छः नंबर का आएगा, चार क्वेश्चन होंगे, कोई से तीन क्वेश्चंस आपको सोल्व आउट करने होंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो आएगा वो आएगा आपके पास में पाँच नंबर में है ये हमारा बड़े क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे, the last lesson में पहला ही लेसन है शायद ये, तो इसमें से आएगा। या फिर जो है यहाँ पे दूसरा जो है ये इंटरव्यू, इंटरव्यू तो हटा तो दिया शायद, I think so. Syllabus का देखो इन्होंने पुरा, मेरे को लग रहा है पुराने पेपर हिसाब से बनाए होंगे पेपर, जब भी बनाए होंगे, क्योंकि इतनी जल्दी बोर्ड वाले पेपर्स नहीं देते। तो क्वेश्चन कहीं तुम सोचो कि सर हमारे सिलेबस में ही नहीं है क्वेश्चन सैंपल पेपर का, तो हम कैसे सोल्व करें, तो कुछ एक सिलेबस में मेरे को लग रहा है कुछ एक क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस ये दे सकते हैं। हाँ, फाइनल एग्जाम जो बनेगा, फाइनल पेपर जो होगा वो आउट ऑफ सिलेबस नहीं आएगा। सैंपल पेपर में मेरे को लग रहे हैं कुछ क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस ये कर रहे हैं बीच बीच में, ठीक है। चलो ये कोई बड़ा इशू नहीं है, वो होता है क्योंकि पहले पेपर बना दिया होगा इन्होंने। तो इस तरीके से देखो ज़्यादा आसान पेपर में क्या है, ग्रामर को सोल्व करने के लिए ज़्यादातर आपको पैसेज दिए जाएंगे। अब देखो पैसेज ही पैसेज आपके पूरे पेपर में, अगर आप सही से सोल्व करते हो, दस नंबर के शुरुआती पैसेज ज़्यादा करो तो रिपोर्ट, नोटिस और लेटर, ये चीज़ें कर लेना, ठीक है। अगर जिनको सिर्फ पास होना हो उनके लिए बता रहा हूँ, बुक के पैसेजेस हैं वो हो जाएंगे आराम से, वही करोगे, ज़्यादा क्वेश्चन आंसर भी नहीं रटोगे तब भी तुम ईजीली इंग्लिश में पास कर सकते हो। आंसर की चाहिए तो वेबसाइट से डाउनलोड कर लेना। चलो मैं बता देता हूँ आंसर की कैसे डाउनलोड होगी, कुछ स्टूडेंट अटक जाते हैं फिर।
गूगल पे जाना है, C C L chapter dot com लिखना है, ओल्ड क्वेश्चन पेपर में सैम्पल मॉडल पेपर में जाना है, क्योंकि सैम्पल पेपर या मॉडल पेपर एक ही चीज़ होती है। HBSE paper चूज़ करने हैं और यहाँ पर आप ट्वेल्थ में आके यहाँ पर इंग्लिश चूज़ कर लेना। इंग्लिश कहाँ है हमारी, ये रही इंग्लिश को डाउनलोड पेपर पे क्लिक करोगे डाउनलोड पेपर हो जाएगा, आंसर की पे क्लिक करोगे आंसर की आपकी डाउनलोड हो जाएगी। तो इस तरीके से आप आंसर की वगैरह देख सकते हो। बाकी सब्जेक्टों के पेपर मैंने यहाँ पे अपलोड कर रखे हैं, इवन ऑप्शनल सब्जेक्ट भी मिल जाएंगे जिन्होंने जो भी सब्जेक्ट ले रखा था। तो ये ऑफिशियल पेपर है, कोई मेरे पास से बनाए हुए पेपर्स नहीं है, ओरिजिनली बोर्ड की साइड से ही आए हुए पेपर है और इसी पैटर्न पे आपका पेपर मिलेगा। हाँ, ये चीज़ है कि पिछले जो साल है, प्रीवियस ईयर्स में जो आई जैसा सैम्पल पेपर आपका इंग्लिश का अब की बार आया है, पिछले सालों में भी सेम ही पेपर हुआ है। तो प्रीवियस ईयर पेपर्स जरूर सोल्व करके देखना, काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल सकती है आपको। ठीक है, चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।